दोस्तों, Tech iTi में आपका स्वागत है। दोस्तों, इसरो, जी हाँ, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से एक नया नोटिफिकेशन आया है, जो कि ये भारत सरकार का है, सरकारी नौकरी अपडेट है, जो कि नोटिफिकेशन जारी हुआ है 26 मार्च को। जी हाँ दोस्तों, ये नोटिफिकेशन जारी हुआ है 26 मार्च को। अलग अलग ट्रेड वालों के लिए अलग अलग वैकेंसी है, साथ में डिप्लोमा वालों के लिए वैकेंसी है। तो चलिए इसकी पूरी जानकारी हासिल करते हैं। तो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ में बेल आइकन दबा दें, क्योंकि यहाँ से आपको पर डे एक से दो वीडियो iTi रिलेटेड लेटेस्ट जानकारी मिलेगा। साथ साथ iTi का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रहेगा, जो कि फर्स्ट ईयर और सेकंड वालों ईयर वालों के लिए है, लेकिन ये क्वेश्चन भी आपको कंपटीशन में आएगा, यानी उसमें से कुछ क्वेश्चन आने का चांस रहेगा। तो चलिए, पहला दिया हुआ है टेक्निकल असिस्टेंट, जो कि मैकेनिकल यानी डिप्लोमा वालों के लिए है। तो हम डायरेक्ट चलते हैं iTi वालों के लिए। देख लीजिए, यहाँ तीन नंबर दिया हुआ है ट्रेड टेक्नीशियन फीटर, जो कि टोटल सीट की बात किया जाए तो बीस को है। दे रहा है मैट्रिक होना चाहिए, साथ में एनसीवीटी से iTi होना चाहिए फीटर ट्रेड में। दूसरा है इलेक्ट्रॉनिक, जिसका टोटल सीट तीन है, जिसमें क्या होना चाहिए, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक या तो फिर इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक से iTi होना चाहिए। तीसरा है वेल्डर, वेल्डर वालों के लिए भी है, टोटल तीन सीट है, मैट्रिक प्लस iTi क्वालिफिकेशन। अगला है रेफ्रिजरेटर, रेफ्रिजरेटर से आपको iTi होना चाहिए। उसके आगे है टेक्नीशियन, टेक्नीशियन वालों के लिए दो पोस्ट है, उसके लिए भी क्या है, मैट्रिक प्लस iTi होना चाहिए, एनसीवीटी या विथ एनटीसी, जो कि वही एनसीवीटी जो सर्टिफिकेट है वही है। अगला है प्लम्बर, प्लम्बर वालों के लिए भी एक सीट है, वही मैट्रिक प्लस iTi होना चाहिए। उसके बाद ड्राफ्टमैन सिविल, सिविल ड्राफ्टमैन के लिए अगर आप iTi में सिविल से किए हुए हैं तब आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। उसके बाद ये नॉन iTi वालों के लिए मैट्रिक प्लस अगर आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस है तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। इंपॉर्टेंट क्या है कि वो इंडिया का होना चाहिए। प्लस में इसकी लास्ट डेट देख लीजिए, ऑलरेडी दिया हुआ है, क्लोजिंग डेट से पहले चौबीस चार को, यानी चौबीस अप्रैल को इसकी लास्ट डेट है, उससे पहले आपको फॉर्म भर देना है। ये फायरमैन वालों के लिए है। हाँ, एक चीज़ और, इसका पीडीएफ फाइल मेरे टेलीग्राम चैनल पर डाला हुआ रहेगा, जहां से आप पीडीएफ फाइल डाउनलोड करके भी देख सकते हैं। जहां तक एज की बात किया जाए, देख लीजिए मिनिमम पोस्ट कोड आठ के लिए दिया हुआ है। ऐसे जनरली आपको देखिए आठ के लिए ऐसा है, और अदर ऑल पोस्ट is पैंतीस ईयर, यानी पैंतीस साल तक आप भर सकते हैं इस फॉर्म को जो आया है। और आगे की ओर चलते हैं, देख लीजिए क्या क्या क्राइटेरिया है इसमें दिया हुआ है। रिटेन होगा, रिटेन के साथ साथ टेक्निकल आपको एग्जाम होगा, ठीक है। दूसरा में भी रिटेन है, स्किल टेस्ट है। उसके बाद फायरमैन में मेडिकल एग्जामिनेशन भी होगा, उसका दिया हुआ है। उसके बाद ये जो एग्जाम होगा वो ऑनलाइन बेसिस पे होगा, यानी ऑनलाइन एग्जाम होगा। नेक्स्ट क्या दिया हुआ है आगे देखते हैं। ड्राइवर वालों के लिए दिया हुआ है, एलिमेंट्री के लिए दिया हुआ है, जनरल नॉलेज वालों के लिए दिया हुआ है।
देखिए रनअप है, ये रनअप किसके लिए है? फायरमैन के लिए। ऑलरेडी देख लीजिए यहाँ दिया हुआ है फायरमैन, यानी फायरमैन वालों को रनिंग लेना है, आईटीआई वालों को ये नहीं करना है। इसका वेबसाइट दिया हुआ है I P R C dot G O V dot in. इस वेबसाइट पर जाके आप चौबीस तीन से लेकर के चौबीस चार यानी चौबीस मार्च से फॉर्म भराना शुरू हो चुका है और चौबीस अप्रैल तक फॉर्म को भरना है। उसके बाद और क्या है देख लीजिए, इसमें क्या क्या चीज़ अपलोड करना है वो सारा दिया हुआ है। टेक्निकल वालों के लिए क्या क्या चीज़ डालना है वो सब ऑलरेडी दिया हुआ है, जो कि वीडियो को पॉज करके आप देख सकते हैं। उसके आगे हम बताते हैं, जहाँ तक एप्लीकेशन फ़ी की बात किया जाए तो देख लीजिए असिस्टेंट, टेक्निकल असिस्टेंट जो कि पोस्ट कोड दिया हुआ है, इन पोस्ट वालों के लिए साढ़े सात सौ लगेगा और ये सब जो पोस्ट है उनके लिए आपको पाँच सौ लगा है। एक चीज़ और दिया हुआ है जो कि बहुत ही अच्छी बात है, ये रिफंडेबल अमाउंट। जी हाँ दोस्तों, रिफंडेबल अमाउंट है जो कि आपको कब लगेगा, refund the following rate only to application who appear in the online computer based exam. यानी आपको पहले तो पैसा लग जाएगा, लेकिन जब आप एग्जाम में अपीयर हो जाएगा, जैसे ग्रुप डी में होता है, ड्राइवर में होता है, कुछ काट करके जो एप्लीकेशन प्रोसेस लगता है उसको काट करके रिटर्न हो जाता है, उसी तरह से इसमें है सात सौ पचास रुपया हो जाएगा और अदर एप्लीकेशन वालों के लिए पाँच सौ रुपया ये रिटर्निंग हो जाएगा। कब? जब आप एग्जाम दे दीजिएगा तो, यानी पहले पैसा लगेगा और उसके बाद आपको पैसा रिटर्न भी हो जाएगा। उसके बाद और आगे देखते हैं कि क्या कुछ है, तो देख लीजिए इसमें लास्ट में भी दिया हुआ है कि आपको सत्ताईस तारीख से ऑलरेडी दस बजे से शुरू हो चुका है और क्लोजिंग डेट है चौबीस अप्रैल को चार बजे तक ही। जी हाँ दोस्तों, चार बजे तक ही फॉर्म भराएगा, बारह बजे रात तक नहीं, यानी जितना जल्दी हो सके अब फॉर्म अभी खुल रहा है, आराम से आराम से इसको फॉर्म को भर लीजिए। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा, अगर अच्छा लगे तो लाइक कमेंट और दोस्तों को शेयर कीजिएगा। साथ साथ अगर मेरे चैनल पर अगर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ में बेल आइकन दबा दें, क्योंकि यहाँ से आपको लेटेस्ट जानकारी मिलती रहेगी। जय हिंद।